Hello my dear friend, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। देखिए ये वाला दिन जब हुआ था मार्केट में, उसके बाद मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि मार्केट में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बायर है। तो दो दिन हो चुके हैं, ये पहले एक दिन हुआ है और ये एक और तेईस चौबीस का चार्ट आपके सामने है। यानी इस प्राइस एक्शन के बाद आपको यहाँ पे दो दिन का प्राइस एक्शन और मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं जैसा मैंने कहा था वही हो रहा है मार्केट में। यहाँ पे जो मार्केट आया है, ये चीज़ जो ये नीचे आने की कोशिश की है मार्केट ने, तो ये चीज़ मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में ही बताई थी कि अगर मार्केट नीचे आया तो इससे नीचे मार्केट नहीं आएगा। ये देखिए मैं इसको वीडियो को दिखा रही हूँ आपको।
ये जो है ये ये एक स्ट्रॉन्ग लेवल है। अगर नीचे मार्केट आता हुआ दिखाई देता है आपको थोड़ा सा, तो आप थोड़ा सा इस बारे में सजग रहें कि मार्केट यहाँ तक आने की कोशिश कर सकता है। मेरा मतलब ये जो बायर है ये अपने पास आने नहीं देगा।
तो जैसा कि आपने देखा मार्केट इससे नीचे नहीं आया है और banknifty में भी यही सिनेरियो दिखाई दे रहा है। banknifty में भी मार्केट संभला हुआ है बिल्कुल। देखिए यहाँ पे कितना ज़्यादा मार्केट ने कंसोलिडेशन किया, कितना कंसोलिडेट किया, यहाँ पे कितना सेलर बिठाया और यहाँ पे बायर बिठाने की कोशिश की। इन सेलर्स का एसएल एक बार में मार्केट इस कैंडल के साथ खा गया। आज मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में वीडियो बना के डाल रखा था कि क्या प्राइस सेक्शन होना चाहिए ग्रुप में, जो हमारा प्रीमियम ग्रुप है उसमें वीडियो बना के डाल दिया था। देखिए ये जो कैंडल छूट रही है, ये मार्केट इस तरह की जो कैंडल्स होती है ना उन्हें छोड़ता नहीं है, तो इसलिए मैंने इसके बारे में, और शोर शॉट भी हमारी यहाँ पे लग रही थी, तो ये प्राइस सेक्शन बताया था। देखिए उसके बाद मार्केट कितना अच्छा डाउनफॉल हुआ है। और दूसरी बात आप ज़रा से ये देखने की कोशिश कीजिए, देखिए मैं कर्सर जहाँ पे रख रही हूँ, ये मेरा कर्सर है, आप देख सकते हैं इसके ऊपर मार्केट ने क्या बनाया है। यहाँ पे ये जो दो कैंडल्स हैं ये ऊपर बनाई हैं, यानी कि ये क्या हो रहा है, ये एक फेक ब्रेकआउट है। फेक ब्रेकआउट हुआ मार्केट में, उसके बाद मार्केट में इस तरीके से कैंडल नीचे गिरी और मार्केट ने यहाँ का सपोर्ट लिया है। तो इसका मतलब क्या है, जैसे मैंने आपसे पहले ही कहा है पहले की वीडियोस में कि देखिए ये एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, तो मार्केट इस तरह उठ के जो है ऊपर जा रहा है और यहाँ से ऊपर निकलने की कोशिश की मगर ब्रेकआउट फेल हो गया। इस चीज़ को समझें। दूसरी बात, ये जो प्राइस सेक्शन आपको दिखाई दे रहा है ना, ये वाला प्राइस सेक्शन, ये मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे पता नहीं कितनी बार ये प्राइस सेक्शन बता दिया है और पूरे यूट्यूब पे ये चीज़ कहीं नहीं बताई गई है कि ये क्या हो रहा है। ये कुछ नहीं है, ये मार्केट एक सीढ़ी बना रहा है। देखिए एक सीढ़ी बना रहा है ये इस, इस तरीके से, ये एक सीढ़ी तो है और क्या है, ये सीढ़ी बनी हुई है मार्केट में। इससे क्या हो रहा है, इससे ये हो रहा है कि मार्केट कॉल वालों को लालच दे रहा है। ओके, ये कॉल वालों को डायरेक्ट डायरेक्ट लालच दिया जा रहा है मार्केट में। तो अगर मार्केट कॉल वालों को लालच दे रहा है तो ये जो जहाँ पे मेरा कर्सर है, आप इस चीज़ को देखने की कोशिश करें, ये देखिए ये जो चीज़ है ना, ये यहाँ पे ये इस चीज़ का सपोर्ट लेते हुए यहाँ पे कर्सर यहाँ पे डाल रही हूँ मैं, इस चीज़ को देखने की कोशिश करें। ये मार्केट के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 43581। तो ये मार्केट में क्या है, एक अच्छी सपोर्ट है, ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगर मान लीजिए मार्केट आपको इस तरीके से नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है इन बायर्स को टारगेट करने के लिए, तो आप थोड़ा सा इस बारे में सजग रहें कि मार्केट इसके बाद ऐसे जाने की कोशिश करता है या यहाँ से रिवर्सल लेता है। देखिए ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि ये जो कैंडल है, ये वाली फर्स्ट कैंडल, ये कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इस बात पे भी डिपेंड करेगा। ओके, मगर यहाँ पे मैं आपसे ये बताना चाह रही हूँ कि यहाँ पे मार्केट ने कॉल वालों को बिठा रखा है, बायर बिठा रखा है और ब्रेकआउट मार्केट में फेल हो गया। अगर मार्केट में मान लीजिए फिर इस लेवल से, ये जो लेवल है यहाँ से जहाँ से ये, ये चीज़ है, अगर इस लेवल से मार्केट आपको इस तरह गिरता हुआ दिखाई देता है, यानी कि क्लोजिंग प्राइस से मार्केट, या फिर यहाँ से नहीं या फिर यहाँ से, ये, ये यहाँ से क्लोजिंग प्राइस से मार्केट अगर आपको इस तरीके से गिरता हुआ दिखाई देता है, that means क्या है, मार्केट यहाँ पे जो बायर है उसे निकाल रहा है। तो कोई भी सिनेरियो हो सकता है, बस आपको इस पे ये देखने की ज़रूरत है कि यहाँ पे इसमें सपोर्ट है। अगर मार्केट इस तरह यहाँ से सपोर्ट तोड़ने की कोशिश करता है तो ज़रा सा इस बारे में देखने की कोशिश करें कि अगर तोड़ेगा तो फिर इन बायर्स के जो एसएल है वो लेने के लिए करेगा काम। ओके, तो ज़रा सा सा सजग रहें कि इसके बाद मार्केट क्या करता है। और यहाँ पे जहाँ पे मेरा कर्सर है इस जोन पे देखने की कोशिश करें कि क्या मार्केट यहाँ तक जाने की कोशिश करता है या इसे भी तोड़ता है, इस चीज़ को थोड़ा सा देखने की कोशिश करें। ऊपर मार्केट में एसएल नहीं है, यहाँ पे यहाँ पे कोई एसएल नहीं है, तो एसएल बनाने पड़ेंगे मार्केट को। अगर आपको ऊपर का मार्केट जाता हुआ दिखाई देता है तो इस तरीके से जाता हुआ दिखाई देगा, ये नहीं है कि इस तरीके से चला जाएगा, ऐसे नहीं जाएगा। क्योंकि देखिए इसमें ऊपर क्या है, ऊपर तो यहाँ पे ये सेलर है, तो इसको तो आप देख ही सकते हैं कि मार्केट में इतना ज़्यादा प्रॉफिट दिख चुका है, इसलिए हम यहाँ पे एसएल नहीं मान सकते। तो अगर ये मार्केट ऊपर जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है कि एसएल क्रिएट करते हुए ही जाएगा। nifty में एक चीज़ आपको दिखा रही हूँ, nifty में देखिए मार्केट ने क्या कर रखा है, एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन कैंडल छोड़ रखी है। ये देखिए जहाँ की मैं कह रही थी यहाँ की सपोर्ट मार्केट ने ले ली है। ये जो रिजेक्शन कैंडल है ये आपको दिखाई दे रही है, ये स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन कैंडल छोड़ रखी है। अगर ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है आपको मार्केट तो आप ये ज़रूर समझें कि मार्केट यहाँ से रिवर्सल ले सकता है। ओके, अगर ऊपर चला जाता है तो, तो अच्छी बात है, आप पोजीशन में हैं तो हरी कैंडल आ रही है, लाल नहीं आ रही जब तक, तब तक आप रह सकते हैं पोजीशन में। मगर ये एक अच्छी कैंडल है, यहाँ तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं। और देखिए यहाँ से मार्केट क्या हुआ है, तीन तीन बार रिजेक्ट हुआ है, यानी कि ये जो है लेवल, ये लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह भी काम करेगा और अगर नीचे मार्केट खुल रहा है तो एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन की तरह भी काम करेगा। इस लेवल का भी आप ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखें। मार्केट में यहाँ पे भी nifty में, आई मीन nifty में यहाँ पे भी मार्केट ने बाद में बाहर बिठा रखा है। तो देखने की कोशिश करें कि ये सिनेरियो banknifty से ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है, समझ में आ रहा है, इसलिए मैं आपको banknifty से समझा रही हूँ। और फेक ब्रेकआउट भी दिखाई दे रहा है banknifty में, तो इन बातों का ध्यान रखें। अगले ट्रेडिंग डे में आपको ज़रूर सफलता मिलेगी। और अगर आपको वीडियो प्लीज़ पसंद आ रहा है तो एक लाइक और कमेंट ज़रूर दीजिए और मुझे वीडियो में कमेंट्स में बताइए कि आप किस पे वीडियो चाहते हैं, जिससे कि मैं उस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो ला पाऊँ। इसी आशा के साथ आपसे विदा लेती हूँ। Thank you very much.